ओम श्री गणेशाय नमः। जय भोलेनाथ, जय Shiv Shakti। Welcome back to our channel. कैसे हैं आप सब? आज हम एक वीकली रीडिंग करने जा रहे हैं फॉर the Libra sign, यानी कि तुला राशि के लिए, और देखेंगे आने वाला ये जो हफ्ता है आप सभी लोगों के लिए क्या चेंजेस लेके आ सकता है। आ, ये जनरल रीडिंग है। अगर आप पहली बार चैनल पे आ रहे हैं, welcome you. Don't forget to like, share and subscribe our channel. और बाकी की जो डिटेल्स हैं अपॉइंटमेंट के लिए वो ऊपर स्क्रीन पर आ रही हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। फॉर डेली tarot reading आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। हमारे पेज का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप चेकआउट कीजिए और फॉलो कीजिए और अपनी डेली tarot reading देखिए। सो लेट्स बिगिन, ज़्यादा वक्त ना लेते हुए लीब्रा देखते हैं। पहले देखते हैं भगवान की तरफ से इस हफ्ते क्या ब्लेसिंग्स हैं और फिर हम आगे बढ़ेंगे। So Libra, let's find out क्या ब्लेसिंग्स हैं from the God, from the Almighty. Okay, so, uh, we had, uh, we have here Lord Karma. Okay, the tortoise avatar. ठीक है, सो आई थिंक, uh, यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है, थोड़ा सा पहले आगे पढ़ लेते हैं। Okay Shiva, uh, you became incarnate in the form of tortoise. The world, uh, rested on the ample expanse of your shell, creating circular marks on it. Hail to you, Hari Lord of the universe. So, uh, हमारे पास जो ब्लेसिंग्स यहाँ पे आ रही हैं, diplomacy, ability to provide support, steadiness and dependability, skills to manage contradictory forces. ठीक है, uh, मुझे ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में जो भी, uh, situation, like things are, uh, slow या कुछ चीज़ें हैं, I think slow and steady wins the race. पहली बात तो ये मेरे दिमाग में आ रहा है और लॉर्ड कर्मा हियर है, uh, तो I think it's all about, uh, कि आपको, uh, जो भी आप अपनी लाइफ में कर रहे हैं उसका फल ज़रूर मिलेगा। ठीक है, और, uh, I think it's all about, uh, कि जो भी आपको सपोर्ट की ज़रूरत है या इट्स अबाउट एक्सटेंडिंग, किसी को आपको सपोर्ट करना है, और may be it's about steadiness, है ना, स्लो एंड स्टेडी जैसे हमने बोला था, तो इट्स ऑल अबाउट दैट, uh, कि आई थिंक, uh, ये आपको और बेहतर बना रहा है, बहुत स्ट्रॉन्ग बना रहा है, एंड आपके, आपके काम में, आपके, uh, आसपास या आपकी रिलेशनशिप में एक स्टेबिलिटी, मुझे ऐसा लगता है it's, it's about stability coming in your life in any form, because हमारे पास यहाँ पे ब्यूटीफुल ब्लेसिंग्स हैं, तो आपको, अ, ये जो ब्लेसिंग्स हैं you know रिसीव करनी चाहिए। ठीक है, तो वो चीज़ मुझे दिखाई दे रही है। यस ऑफ कोर्स, शायद हो सकता है ये आपके लिए बहुत एक बेहतर you know साबित हो। हमारे पास बहुत सारे लोटस फ्लावर्स भी हैं, तो आप देख सकते हैं कि लोटस इमर्ज होता है, धीरे धीरे वो उसमें से निकलता है मड में से, और फिर उसके बाद वो चीज़ है। एंड uh, खुद भगवान uh, जो खुद वो विराजमान है टर्टल पे, you know. तो इट्स अबाउट कि आप जहाँ जा रहे हैं, चाहे वो चीज़ें स्लो चल रही हैं, चाहे कुछ भी है, it's taking to you towards your right place. That kind of a thing I am getting for all the Libra people. चलिए अब हम लव लाइफ की बात करेंगे, आपके लव लाइफ कैसी रहेगी। ओ ओ ओ ओके, सो लव लाइफ की अगर बात करें, I think it's all about little restricted, मतलब आप खुद को ही अपने आप को थोड़ा सा uh, बांध के रख रहे हैं, ये कहूँगी मैं, ठीक है। और uh, शायद uh, मुझे ऐसा लगता है कि इट्स अबाउट टावर मोमेंट, ठीक है, चीज़ें स्लो चल रही हैं जैसे हम बात कर रहे थे, या शादी को लेके कुछ प्रॉब्लम है या कुछ चीज़ इश्यूज़ हैं, तो आप अपने आप को थोड़ा सा कंट्रोल कर रहे हैं, इट्स अबाउट दैट। चलिए और देखते हैं। अ, शायद हो सकता है कि आपके पार्टनर मे बी हो सकता है समबडी इज़ रिफ्यूजिंग, या स्टिल कोई नया रिलेशनशिप है, क्रॉस रोड्स पे है, ठीक है, शादी तक बात पहुंच नहीं रही है, या हो सकता है कि आप लोगों के बीच में एक वो जोन चल रहा है, किसी बात को लेके, किसी चीज़ को लेके, हो सकता है you know डिसाइड नहीं कर पा रहे, बर्डन बहुत ज़्यादा कैरी कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है पास्ट बर्डन भी कैरी कर रहे हैं, रीमैरिज को लेके कुछ हो सकता है, तो अनडिसाइसिव एनर्जी आ रही है। तो जो जो एनर्जी है वो आपको लाइक स्टेगनेंट एनर्जी, ठीक है, things are not moving fast, वो चीज़ है जो आपको बॉदर कर रही है। अब इस पर्सन का, आई थिंक ये पर्सन खुद बहुत हर्ट है, हर्ट कह लीजिए, और maybe it's about sleep mode है ना, बट ये सोच के चलिए कि if things are on a sleep mode तो वही आपकी बेहतरी के लिए है, जैसे कि लॉर्ड कर्मा कह रहे हैं कि yes if things are slow, if if it's not moving fast, तो उसमें आपकी भलाई है, ठीक है ना। और आपकी तरफ से भी मुझे ऐसा लगता है like you want a happy family, but yes आप भी इस रिलेशनशिप uh, को मुझे ऐसा लगता है कि स्लोली, लाइक आपकी तरफ से भी हो सकता है ये सिचुएशन स्लो मूव हो रही हो, या आप हो सकता है कि पहले वेल सेटल्ड होना चाहते हैं, अपने आप को उस एनर्जी में लेके आना चाहते हैं, और मे बी आप कुछ स्पेसिफिक फाइंड आउट कर रहे हैं, स्पेसिफिक कुछ ढूंढ रहे हैं, सर्च कर रहे हैं अपने पार्टनर से, तो वो चीज़ हो सकती है। नाउ द आउटकम इज़, तभी देखिए आउटकम यही है, आपको किसी चीज़ से सेव किया जा रहा है, भगवान आपको किसी ऐसी सिचुएशन से सेव कर रहे हैं ताकि आप किसी प्रॉब्लम में ना फंस जाएं इन योर रिलेशनशिप, ठीक है। That's why things are moving slow, ये चीज़ें हो सकती हैं। और if if you are single then again there is like कि फीलिंग्स बहुत ज़्यादा डावाडोल हो रही हैं, फ्लक्चुएट हो रही हैं, you want to move forward और right at a right you know path follow करना चाहते हैं, बट वो जो एक करेज बिल्ड करनी है, शायद हो सकता है वो आप बिल्ड कर रहे हैं, तब तक अपने आप को हील कर रहे हैं जो लोग सिंगल हैं, ठीक है। तो ये मुझे आपके लव सेक्टर में दिखाई दे रहा है फॉर ऑल द लिब्रा। चलिए अब हम बात करेंगे करियर की, कि करियर वाइज ये जो हफ्ता है कैसा रहेगा।
Okay, so we have here career wise मुझे ऐसा लगता है कि, उम, अगेन वही चीज़ है, अ, कि थोड़ा सा रेस्टिंग फेज है, अ, और शायद हो सकता है it's for your growth only. देखिए एक्सपेंशन है, रेस्टिंग फेज क्यों है अगर हम उनसे पूछ रहे हैं, इफ़ वी आर क्वेश्चनिंग, या ऐसा क्यों हो रहा है, या, uh, things are, uh, you know like looking slow और फीलिंग स्लो, या मे बी इट्स अबाउट, ठीक है, uh, मतलब टाइम कुछ ऐसा है, तो इट्स फॉर योर बेटरमेंट, आपकी ग्रोथ के लिए, एक्सपेक्ट-, एक्सपेंशन के लिए जहाँ आप पहुँचना चाहते हैं, ठीक है। और शायद हो सकता है, अ, कि थोड़ा सा टाइम लगे, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, ठीक है। जैसे कि हमने डिवाइन एनर्जी पहले देखी थी, अ, जो ब्लेसिंग्स हैं, तो उसमें यही हो रहा है that you are working towards it, और जो होगा अच्छा होगा। कुछ फैसले हो सकता है आपको लेने हो, कुछ आपके यहाँ से कुछ चेंजेस हों, कुछ बदलाव हो, ठीक है, या, अ, हो सकता है cross road it's about like कुछ मतलब डिसाइड करना हो, तो something feeling stuck, something related to your career feeling, but it's for your betterment, ये सोच के चलिए। तो क्या गाइडेंस है फॉर ऑल द libra, क्या गाइडेंस है प्लीज़ एंजल्स हमको बताइए। We have nine of swords, sorry yes nine of swords here, sorrow, ठीक है। डोंट वाई वाई कुछ भी, कुछ ऐसी सिचुएशन आती है तो लोग बड़ी जल्दी पैनिक होना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। आप कंट्रोल नहीं कर रहे हैं सिचुएशन को, भगवान कंट्रोल कर रहे हैं। तो अगर भगवान को, अ, भगवान कर रहे हैं तो भगवान को ही करने दीजिए, राइट। अगर वो इस सिचुएशन को कंट्रोल कर रहे हैं तो उनको ही कंट्रोल करने दीजिए। अगर चीज़ें स्लो हैं तो वो उन्हीं, उन्हीं के फैसले के, अ, अकॉर्डिंगली सब कुछ चल रहा है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अगर कुछ स्लो चल रहा है, अगर कुछ वो है, आपने सुना है ना वो slow and steady wins the race, तो उनके ऊपर ही छोड़ दीजिए और घबराइए मत, पैनिक मत होइए, और things will get better. You have to surrender yourself, surrender कीजिए, ठीक है। इस रीडिंग के थ्रू जो भी डिवाइन ब्लेसिंग्स हैं या जो भी आप फील कर रहे हैं, connect to that divine energy, yes, और अपने आप को सरेंडर कीजिए एंड बी रिसेप्टिव, तो सब कुछ सही होगा, आज नहीं तो कल, ठीक है, इस हफ्ते नहीं तो अगले हफ्ते सही, but things are like going the way it should be. So this is the reading, I hope आपको पसंद आई हो और मुझे कमेंट करके बताइए, और मिलती हूँ next time. Till then take care, bye, अपना ख्याल रखिए।